कोई गर्लफ्रेंड तो होगी।
कोई गर्लफ्रेंड नहीं है। बाबू मोश।
तो दो गर्लफ्रेंड है भैया की।
ये बता रही हैं कुछ।
कौन है हमारी गर्लफ्रेंड?
बाबा बाबा मैं बहुत गरीब आदमी बाबा। मेरे दो तो बच्चे बाबा मैं क्या करूँ?
यूँ तो भागलपुर ढेरों चीज़ों के लिए फेमस है, ढेरों चीज़ों के लिए प्रसिद्ध है। कभी ये सिल्क सिटी के नाम से जाना जाया करता था, लेकिन वो चीज़ें अब दब चुकी है, उनके ऊपर एक चीज़ और हावी हो रहा है और वो नाम है आदर्श आनंद, जिसे भागलपुर को वो पहचान मिली है, ना कि क्षेत्रों में नहीं, पूरे इंडिया में कहीं भी आप जाएंगे तो एक चेहरा, मैं कैमरामैन से रिक्वेस्ट करूंगा एक चेहरा दिखाइए, ये चेहरा किसी से अनजान नहीं, नाम इनका आदर्श आनंद है और ये हमारे शहर भागलपुर से है। इनसे मिलने आज मैं आया हूँ, इनके साथ खड़ा हूँ, इनसे कुछ चीज़ें, कुछ खट्टी कुछ मीठी और इनके जर्नी को लेकर क्या कुछ रहा है, यहाँ तक का इनका सफ़र, जिस जगह से इन्होंने शुरुआत की थी अभी भी वहीं पर मौजूद हैं, जहाँ से शुरुआत की थी अभी भी वहीं पर खड़े हैं। और जो इनका शुरू का मतलब लोगों के साथ बिहेव करने का तरीका रहता था वो अभी तक अगर आप आइएगा तो इनके घर में आप देखिएगा और इनके अंदर पाइएगा। आदर्श आनंद भाई, welcome है दूसरी बार आपका हमारे चैनल में।
आपका आपका स्वागत है हमारे घर पर दूसरी बार, शुक्रिया।
चलिए, आदर्श आनंद का नाम अब और ऊंचे और ऊंचा जाता जा रहा है, लेकिन आदर्श आनंद जिस जगह से हैं इस जगह को बदल नहीं रहे, आखिर ऐसा क्यों?
जी। बदलाव तो हो ही रही है, देख ही देख ही सकते हैं आप।
हाँ।
और धीरे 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 बदलाव होगी। अपने अंदर बदलाव नहीं आएगी, बट ऊपर ऊपर कुछ कुछ अलग लगेगा, वीडियो वीडियो के लिए होगा।
हम्म।
और बस सबका प्यार है।
एक चीज़ भैया, भैया यहाँ पर एक अभी कुछ लोग आए थे, एक आपके प्रशंसक थे, आपके चाहने वाले थे, उन्होंने आपको कहा आदर्श भैया बहुत बदल गए, ऐसा क्या कहा उन्होंने?
आदर्श भैया बदल गया मतलब होली लुक देख के या दाढ़ी, मतलब क्लीन शेप में बहुत कम रहता हूँ मैं, तो इस वजह से उन्होंने बोला होगा।
लुक देखकर शायद। चलिए
तो देखिए, जो बदल जाए वो मैं ज़माना नहीं है ना, तो ज़माना नहीं हूँ मैं, मेरे अंदर ज़माना है। तो टेंशन वाली बात नहीं, आदर्श वही है, वही था और वही रहेगा।
चलिए, एक चीज़ जब हम पहले आपसे मिलने आए थे तो एक चीज़ आपसे बात हुई थी कि चलिए ये चीज़ जो आप अभी पेज पे कर रहे हैं, आप वीडियो अपलोड कर रहे हैं, कि लोग इंतज़ार कर रहे हैं आपको बड़े पर्दे पर देखने का, वो लोगों को कब तक मतलब ऐसा देखने को मिलेगा कि आदर्श भैया को हम बड़े पंदर पर्दे पर देखें, किसी मल्टीप्लेक्स में जाकर देखें, वो कब तक लोगों को हो सकता है आपको कुछ अंदरूनी ये बातें हो तो साझा करना चाहेंगे।
अ, बहुत जल्द शायद मैं दिख जाऊँ। एक्चुअली होता ये है कि अ, अभी हालात, अभी सिचुएशंस ऐसी अ, हो रही हैं कि बहुत सारे ऐसे ऐसे अ, मैंने शूट भी किए हैं जो कि फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली वो मतलब आया नहीं, ठीक है, वो कहीं ना कहीं दब गया।
दब गया। हम्म।
बहुत बार ऐसा होता है, लाइफ है तो लाइफ में ऐसा चलता आता रहता है। तो अ, एक दो प्रोजेक्ट बहुत जल्द शायद आप लोगों के समक्ष, आप लोगों के सामने आ जाएगी। और एक हमने किया है डिजिटल मूवी, शायद आपको पता होगा, द फ्यूचर is dark करके, तो वो किया है हमने। अभी एक दो और भी हैं, तो अभी काम जारी है, धीरे धीरे कर रहे हैं और लोगों लोगों तक, लोगों को पता चल ही जाएगा कि हाँ ये मतलब ब्लास्ट हुआ है।
धीरे धीरे जैसे जैसे। हाँ।
आदर्श आनंद, रुकना नहीं है इन्हें, और आगे जाना है, काफ़ी दूर तक जाना है, काफ़ी ऊंचाई तक जाना है, क्योंकि इनके हौसले, इनके सपने, इनके जज्बे। लेकिन जिस चीज़ के लिए आदर्श आनंद जाने जाते हैं, मैं वो चीज़ तो मिस आज नहीं, बिल्कुल नहीं करने वाला हूँ। इनकी मिमिक्री जो है वो काफ़ी फेमस है। जब मैं पिछली बार आया था तो आपने शायद शाहरुख खान के अंदाज में किया था, लेकिन आज मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा नवाजुद्दीन सिद्दीकी को अगर याद कर लिया जाए तो फिर।
सलाम साहब, मैं नवाज बोलेला साहब। मेरे को मैं मैं बहुत तकलीफ में होता है साहब। जब मैं देखता है देखता है साहब कि मैं मैं सामने वाले को देखता है कि वो ठंड में ठिठुर रहा है। आपको मैं एक वाक्य बता रहा है साहब, क्या हुआ कि मैं मैं साहब ये कलिच का बात है, मैं रात के नौ बजे कई बार जा रहा था। मैंने देखा कि मेरे आंखों में मेरे मेरे आंखों में उसकी माँ का मेरे आंखों में आंसू आ गए साहब। मैंने देखा कि एक औरत जो है ठंड से ठिठुर रही है। मैं देखा, अरे मैंने बोला अरे ये तो बहुत कठिन समस्या है भाई। मैं फिर सोचा कि साला अपना देश का जो है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो मतलब कमी है जो एक औरत ठंड में ठिठुर रही है। मैं बड़े दुख के साथ, बड़े जज्बात के साथ जज्बाती हो गया। मैं सामने गया उस औरत के, मैं भी चादर ओढ़े लाता। मैं अपना चादर निकाल के उस औरत के पास जाकर मैंने उस चादर को दिया। वो औरत चादर ली, मेरे को ऐसे ऐसे हाथ उठाया, मैंने उसको प्रणाम किया, वो मेरे को थप्पड़ मार दी। मैं बहुत तकलीफ में आ गया। मैंने पूछा ऐसा क्यों किया? वो औरत बोली मेरे को ठंड नहीं लग रहा है, मैं गरीब नहीं है, गरीब समझता तू मेरे को नवाज, मैं गरीब नहीं है, मैं गरीब औरत नहीं है, मैं शादी में जा रही है।
माय गॉड, ये एक कहानी थी, लेकिन एक चीज़ इन्होंने इसमें कॉमेडी जोड़ दिया। एक चीज़, क्या आदर्श आनंद पठान देखने जाएंगे?
पठान की चर्चाएं तो हो रही हैं, लेकिन देखिए मेरे को तो मूवी देखने का भी वक्त ही नहीं मिलता है ना।
बिल्कुल है ना,
और मूवी देखने का भी वक्त नहीं मिलता। मैं पुरानी पुरानी मूवीज़ को बहुत ज़्यादा देखता हूँ।
हम्म।
और अभी अभी कुछ हफ्तों से पुरानी पुरानी मूवी का जो मेरे मतलब रूटीन जो बनाया है हमने कि अभी ये ख़त्म करेंगे। गोविंदा सर के सीरीज़ देख रहा था मैं अभी। गोविंदा सर के हाल ही में मैंने आ, उनकी मिमिक्री करी थी और फेसबुक पे और इंस्टा पे डाला था, तो गोविंदा सर को मैंने भेजा था। बहुत बड़ी खुशी की बात थी कि उनके बर्थडे के दिन रात के एक दो बजे गोविंदा सर ने मेरे मैसेज को सीन किया और उनसे अच्छी बातें हुई। मैंने फिर वॉइस नोट भेजा उन्हें कि तकरीबन मैं 2017-2016 से ही उनको मैसेज कर रहा था, क्योंकि मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, क्योंकि डांस वांस देखता हूँ उनका।
हाँ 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 हाँ।
तो उनसे जब बात हुई मेरी तो उन्होंने गॉड ब्लेस कहा, तो मेरे को बड़ी खुशी हुई। हो सकता है कि ईश्वर करे कि मेहनत कर रहे हैं तो उनसे ज़रूर मिलना होगा। तो बेहद खुशी हुई हमें कि हाँ, इतना बड़ा सेलिब्रिटी जिनके मूवीज़ देख देख के हम बड़े होते हैं, अब वो आपके मैसेज को सीन करते हैं, आपके वॉइस नोट को सुनते हैं, तो बड़ी खुशी होती है, बेहद खुशी होती है। तो आ, अच्छा लगा मेरे को। देखते हैं आगे क्या होता है।
लेकिन मेरे सवाल का सही जवाब आप हाँ, पठान के बारे में है।
ना ना अच्छा हाँ क्या पूछा था? अच्छा पठान के बारे में। तो अभी फ़िलहाल जो है ऐसा कुछ प्लानिंग वगैरह कुछ है नहीं, ठीक है। और अभी फ़िलहाल जो है पुरानी मूवीज़ के पीछे ही हम दौड़ रहे हैं, पुरानी मूवीज़ को देख रहे हैं। गोविंदा का सीरीज़ ख़त्म करेंगे, फिर उसके बाद नाना पाटेकर की सीरीज़ को देखेंगे। और फिर जब मौका लगेगा तो ज़रूर एज एन आर्टिस्ट मैं जब भी मौका लगेगा ये सब सीरीज़ ख़त्म करने के बाद तब देखा जाएगा।
चलिए ठीक है। एक चीज़ और आदर्श भाई, अब थोड़ी सी आपकी जीवनी के बारे में जानना चाहते हैं हम, या अभी वहाँ से लेके यहाँ तक पहुँचने में आपको कितनी कठिनाइयाँ होनी मतलब कि झेलनी पड़ी?
तो कठिनाई तो होनी ही चाहिए, कठिनाई नहीं होती तो फिर लाइफ, देखिए लाइफ विदाउट स्ट्रगल लाइफ,
ये मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि काफ़ी छोटे छोटे जो क्रिएटर्स होते हैं ना, वो कहीं ना कहीं बीच रास्ते में भटक जाते हैं, छोड़ देते हैं, कुछ करना चाहते हैं लेकिन वो उनको कोई मोटिवेट करने वाला नहीं होता है। तो वैसे छोटे क्रिएटर्स के लिए मैं पूछ रहा हूँ कि आप अगर मोटिवेट करें तो कैसे करें उन्हें?
देखिए क्रिएटर्स क्रिएटर्स छोटे बड़े नहीं होते, आ, सोच बड़ी होनी चाहिए, ठीक है, और तभी बड़ा कारनामा हो सकता है। हाँ, तो बस यही कहना चाहूँगा कि काम करते रहिए, एक ही एक ही लाइन पर चलते रहिएगा। जब आपका विज़न क्लियर रहा है कि आपको वो चीज़ हासिल करनी है लाइफ में, तो वो हासिल होएगी। अगर आप बीच राह में आप खुद को ही मतलब उस सपने को छोड़ दीजिएगा या फिर उससे हट जाइएगा, क्योंकि इस इस फील्ड में इस फील्ड में सिंगिंग के फील्ड में या आर्टिस्टिक वाले फील्ड में अगर आप जाना चाहते हैं तो आपके माइंड में ज़रूर आएगा यार छोड़ो यार नहीं हो रहा है, ये आता है, मेरे माइंड में भी कभी-कभी आया था, तो फिर भी मैं डटा रहा, लगा रहा, तब जाके आज Ujagar Media से लेकर हर एक लोग मतलब हमारे हमारे इस चौखट पे आते हैं और हमारी खुशनसीबी है कि वो लोग इतने शिद्दत के साथ, मोहब्बत के साथ पेश आते हैं हमारे साथ, तो हमें बेहद खुशी है। तो टूटिए मत, टूटिए तो खुद को समेटने की भी कोशिश कीजिए, कोई दूसरा तीसरा नहीं आएगा आपको समेटने के लिए। जब आप गिरेंगे, कहीं से ठोकर लगकर आप गिरते हैं तो आपको खुद ब खुद ही उठना पड़ता है। आप अगर गिरेंगे ना तो चार लोग अगर खड़े रहेंगे तो वो हंसेंगे। जब आप गिरते हो तो चार लोग हंसते हैं, लेकिन जब आप खड़े हो जाते हो, खुद के दम पर खड़े हो जाते हो, जब चलने लगते हो, तब लोग वाहवाही लूट वाहवाही करते हैं। तालियों के बीच ही ताली सुनाई देती है, लोग मिल जाएंगे ऐसे ऐसे करके, मिल मिल जाएगा सब कुछ। तो सबको मुंह तोड़ जवाब आप अपने कर्म से, अपने काम से ही दे सकते हैं। बाकी तो फिर ऊपर वाला उसी के साथ होता है, जहाँ तक मेरा ये मानना, मेरा विश्वास है कि ऊपर वाला उसी के साथ होता है, उसी का साथ देते हैं जो खुद का साथ देता है, जो खुद खुद को अपना साथी बनाकर आगे चलता रहता है।
काम करते रहिए, डटे रहिए, हार मत मानिए। और हाँ, एक चीज़, शुरुआत जो होती है ना, शुरुआत किसी भी चीज़ से कर दीजिए आप। शुरुआत के लिए आप इंतज़ार मत कीजिए कि अरे फलानवा का बेटा का पास ई है, हमारे पास तो मोबाइलों ने है, अरे वो तो आईफोन यूज करता है। मैं आपको बताऊं कि मेरे पास कोई फ़ोन ही नहीं हुआ करता था, मैं तो मांग मांग के पहले वीडियोस पोस्ट किया करता था। फिर उसके बाद मेरे पास एक छोटा सा कार्बन का फ़ोन हुआ करता था। मैंने डेढ़ दो साल मैंने कार्बन के फ़ोन को चलाया, तीन साल मैंने कार्बन के फ़ोन से मैंने वीडियोस बनाए, जो थ्री जी पी क्वालिटी का होता था फ़ोन, तो उस फ़ोन से मैं अपलोड करता था, उससे वीडियो वायरल होता था। मतलब ज़रूरी नहीं कि आपके पास फैसिलिटीज़ हो, ज़रूरी नहीं कि आपके पास बहुत अच्छे स्मार्टफोन्स हो, ज़रूरी ये है कि स्मार्ट सोच होनी चाहिए, फ़ोन नहीं। क्या
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। एक चीज़ इन्होंने कही, इस पे गौर करने की ज़रूरत है कि अगर आपके इरादों में पंख लगाना है तो फिर आप शुरुआत कर दीजिए, हिम्मत रखिए, हौसला रखिए।
स्मार्ट सोचिए।
आदर्श भैया करें। एक थोड़ा सा शाहरुख खान के अंदाज में आप जवाब दीजिएगा, आदर्श भैया शादी कब कर रहे हैं?
अरे प्यार हो गई है मुझे किसी को भी, जो मुझे देख रहे हैं उनसे मोहब्बत हो गई है मुझे, आदर्श को मोहब्बत हो गई है और उन लोगों से हुई है जो मुझे प्यार करते हैं।
किनसे? नाम भी नाम भी बताना होगा।
मैं किसी एक का नहीं होना चाहता, मैं मैं सभी का हूं और सभी लोगों के लिए मैं दिलो जान से काम करना चाहता हूं।
कोई गर्लफ्रेंड तो होगी।
कोई गर्लफ्रेंड नहीं है बाबू मोसाई। अगर मैं गर्लफ्रेंड के चक्कर में पड़ गया ना, मुझे मुझे मालूम है कि मैं घन चक्कर में पड़ जाऊंगा, इसलिए मैं चाहता हूं कि मैं सबका होना चाहता हूं और मुझे सबका प्यार मिले। यस। और जब भी गर्लफ्रेंड होगी मेरी तो मैं दिलो जान और सीना ठोक के कहूंगा कि that is my girlfriend, she is my girlfriend.
दो गर्लफ्रेंड है ना भैया की।
एक मिनट एक मिनट, क्या बोल रहे हैं आप, क्या बोल रहे हैं?
तो दो गर्लफ्रेंड है भैया की।
ये बता रही हैं कुछ।
कौन है हमारी गर्लफ्रेंड?
आपके साथ में जो लड़की का रोल कर, रोल करता है दो लड़का, वो तो आपकी गर्लफ्रेंड।
अच्छा जी हाँ, इनके साथ जो हर वीडियो में आप देखते हैं दो लड़कियां होती हैं, वो ही इनकी गर्लफ्रेंड है। सच है ना भैया ये?
देखिए तो अंदर से तो लड़के ही हैं, है ना। <laughs>
नहीं, आपने भी जब शुरुआत की थी तो हाँ। Bhagalpur ki jiya, आपका वही कैरेक्टर जो था आपको एक पहचान दे गया था।
मैंने नहीं, वो कैरेक्टर ने पहचान नहीं दी थी। मैं मेरे दो तीन कैरेक्टर्स ऐसे थे जो कि उस कैरेक्टर्स में वायरल हुआ था। एक रंगीला चचा करके था, और ये तो बाद में आया। ये तो रेडियो जब मैं करता था तो रेडियो से ये फेमस हुआ।
अच्छा,
चार साल तक मैंने रेडियो पे जॉब किया, तो वहाँ पर मैंने Bhagalpur ki jiya का कैरेक्टर लाया था। Bhagalpur ki jiya का जो कैरेक्टर है वो अचानक से आया, मतलब जो इसका जो इन्वेंशन हुआ ना वो अलग तरीके से हुआ। जब जोक्स आते थे, जोक्स आते थे तो जोक्स को जब मैं पढ़ता था मेल फीमेल वाले वॉइस पे, तो लोगों को पसंद आता था, तो उसी से वो ईजाद हो गया। तो मेरे को लगा कि यार ये करना चाहिए, लोग पसंद करने लगे। फिर मैंने इसको नाम जिया दे दिया, Bhagalpur ki jiya. तब से उस कैरेक्टर को वॉइस में मैं बोलता था। फिर उसके बाद फिर मैंने उसे अपने चेहरे पे उतारा और फिर लोगों ने तो प्यार दिया ही दिया।
तो ये है और रही बात छोटे छोटे बच्चे जो हमारे हैं, अब वो भी, उनको भी मतलब मैं अलग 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 गेटअप पे मैंने काम करवाया। अलग अलग गेटअप पे काम करवाया मैंने। मैं लड़की अगर बनता हूँ तो उन्हें लड़का बना देता हूँ। वो लड़के के भी रोल बहुत बहुत तगड़ा करता है।
हम्म।
एक वो वॉइस आप लोगों ने सुनी होगी बड़ा टिपिकल वॉइस था। दिल में दिल ठोक के कह रही हूँ, सीना चीर के कह रही हूँ। एक दिन भी बात करी हो तो। हाँ तो तो बात करी होगी, तेरी अम्मा नाजायज है। <laughs> ठीक है, ऐसे करके ही एक वीडियो वायरल हुआ था। तो उस पर जो रोल बॉय का, जो बॉयफ्रेंड का जो रोल था, वो छोटा बच्चा से मैंने करवाया था। वो इतना सॉलिड कर दिया था। तो मेरे को बहुत अच्छा लगा। तो अभी अभी है ना, अभी कोई भी रोल मैं किसी भी बच्चे को दे देता हूँ, सभी परख के उसको समझाना पड़ता है, बताना पड़ता है, उसके बाद वो मतलब मतलब उस चीज़ को ऑब्जर्व कर लेता है। तो ये है। रही बात गर्लफ्रेंड की, तो आप लोगों की नज़र में कोई गर्लफ्रेंड वर्लफ्रेंड होएगी तो बस अच्छी होनी चाहिए, प्यारी होनी चाहिए और नेक होनी चाहिए, माता पिता का सम्मान करे, ऐसी गर्लफ्रेंड की तलाश है हमें।
अरे कोई है तो फिर संपर्क कीजिएगा इनसे। लेकिन आदर्श आनंद बनना इतना आसान नहीं है। ये बहुत सारी प्रतिभाएं, बहुत सारे टैलेंट, बहुत क्षमताएं, कुछ चीज़ों का इन्होंने अभी आपको दिखाया कैसे मिमिक्री करते हैं। ये सारी चीज़ों का सबसे एक जगह समावेश होता है, तब जाकर कोई आदर्श आनंद बनता है। काफ़ी मेहनत इनके पीछे इन्होंने की होगी, इनकी लगन, इनकी हिम्मत, तब जाकर आज भाग कहाँ लगता है आपको लगता है कि भागलपुर को आप मतलब कि गौरवान्वित महसूस करा रहे हैं, अंदर से कैसी फीलिंग्स आती है? क्योंकि भागलपुर को अब आपके नाम से भी लोग जानते हैं।
देखिए, ऐसा तो मुझे नहीं पता कि भागलपुर को मेरे नाम से जानते हैं।
नहीं, हम लोग काफ़ी शहरों में जाते हैं तो आदर्श आनंद आपके शहर के हैं, ये चीज़ तो लोग ज़रूर बोलते हैं भैया।
तो ये हमारी खुशनसीबी, I am so lucky कि ऐसा कुछ होता है, ऐसे बात करते हैं लोग, तो हमें बेहद खुशी होती है। लेकिन आ, मैं तो काम कर रहा हूँ एक आम आम लड़के की तरह जो ज़िंदगी रोज़ाना की तरह बिताता है, अच्छा करने की कोशिश करता है, लेकिन हाँ सबसे हट के और अलग करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो बस मैं चाहता हूँ कि अलग हो नाम, मतलब लोग इस तरीके से जाने कि बंदा अलग है, बंदा अलग काम करता है। वीडियोस तो सब बना रहे हैं, एंटरटेन तो सब कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा हट के करने की कोशिश मैं करता हूँ, थोड़ा क्रिएटिविटी के साथ करने की कोशिश करता हूँ। तो लोगों को माइंड में जाए कि यार ये बड़ा मतलब अलग ही टाइप का टैलेंट है, तो मैं वो चाहता हूँ।
हम्म हम्म
और शुरुआत से ही मैंने खुद पर और अपने सोच पर, अपने थॉट्स पे बहुत ज़्यादा मेहनत करी है अलग होने की। आप मेरे वीडियोस को निकालेंगे तो आपको कुछ ना कुछ अलग दिखेगा ही दिखेगा सबसे। मेरे कोई वीडियोस को आज कल ही मैंने एक दो वीडियो पोस्ट किया था, आज भी मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था जो कि दो हज़ार दो हज़ार बाईस की विदाई हो रही है।
हम्म हम्म
वो सब गानों के साथ खेल, गानों के साथ खेलना मेरे को बेहद पसंद पसंद है। तो ये जो चीज़ है बहुत अच्छा लगता है। और हाँ, एक चीज़ और कि लोग जब यहाँ आते हैं तब आपको, हाँ, काफ़ी दूर दूर से जब लोग आपके पास आते हैं ना, तब आपको पता चलता है कि आपकी मेहनत जो है कहीं ना कहीं अच्छी हो रही है।
काफ़ी दूर दूर से। रंग ला रही है, बिल्कुल। चलिए अब अंत में आखिरी चीज़, हमारे व्यूअर्स को जो हमारे न्यूज़ देखते हैं, हमारे उन व्यूअर्स को आप अपने जॉनी लीवर के स्टाइल में या उनके आवाज़ में कुछ।
बाबा बाबा मैं बहुत गरीब आदमी बाबा, मेरे दो तो बच्चे बाबा, मैं क्या करूं?
ऐसा ही कुछ है।
तो ये तो थे हमारे साथ भागलपुर की शान, भागलपुर के वो कलाकार जिन्होंने अपना परचम लहराया है पूरे देश में, आदर्श आनंद। और आप हमारे साथ देख रहे थे Ujagar Media. जय हिंद।